हेलो साथियों, नमस्कार। आपने सुना होगा कि बिहार में नीतीश कुमार हैं, नौकरी की बौछार है, और वास्तव में उन्होंने सत्य किया है बच्चों। देखिए, पहले उन्होंने आ, टीचिंग की बहुत शानदार लगभग एक लाख पदों पर वैकेंसी निकाली, उसके बाद Bihar Police Constable की वैकेंसी निकाली, उसके बाद आपको बिहार एसएससी टेन प्लस टू दे दिया, और यह भी घोषणा कर दी कि Bihar Police की वैकेंसी के बाद दोबारा पुलिस की एक और वैकेंसी आने वाली है लगभग उन्नीस हजार। दरोगा की एक वैकेंसी निकल चुकी है, दूसरी वैकेंसी घोषणा हो चुकी है। तो मेरे साथियों, बिहार में अब अब वन विभाग में भी वैकेंसी आने वाली है। तो जितनी वैकेंसी बिहार में आ रही है, दिल जीत ले वास्तव में। ऐसी सरकार जो बच्चों के लिए काम, मैं यूपी से हूं, मैं प्रयागराज से पढ़ा रहा हूं आपको। आपको पता है कि यूपी में तो वैकेंसीज का सोना है भाई साहब। तो इतना शानदार ये सरकार काम कर रही है, युवाओं को नौकरी दे रही है। देखो, युवाओं को चाहिए क्या, सबसे इंपॉर्टेंट युवाओं के लिए रोजगार है, और इस पे सरकार खरी उतर रही है। तो पहले तो यार नीतीश जी को thank you so much कि उन्होंने युवाओं के बारे में सोचा। मेरे प्यारे साथियों, जब बिहार में वैकेंसी आई तो पहले बीएसएससी के बारे में नोटिफिकेशन आया, आप सभी जानते हैं। तो इन्होंने सितंबर में नोटिफिकेशन निकाला और कहा कि हम इसे 21 सितंबर को I think notification आया था कि वैकेंसी आने वाली है और इसके फॉर्म ये नवंबर तक भरेंगे, लेकिन फॉर्म नहीं भरे जा पाए बच्चों के, क्योंकि किसी पास टाइपिंग नहीं था, किसी पे कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं था, बहुत सारे इशूज थे। तो बच्चों, जब ये वैकेंसी आई थी, इसमें पद थे ग्यारह हजार एक सौ निन्यानवे, ग्यारह हजार निन्यानवे पद थे टोटल, ग्यारह हजार निन्यानवे, और इन्होंने इन पदों को बढ़ाकर कर दिया कितना, बारह हजार एक सौ निन्यानवे। आज एक खबर भी आई है कि इन पदों की संख्या लगभग डेढ़ हजार बढ़ भी सकती है, ये भी खबर है। अभी इसकी ये नहीं हुआ कि क्लियर कि बढ़ेगी भी या नहीं, अभी ये है कि बढ़ सकती है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर बात करूं बारह हजार एक सौ निन्यानवे पद हैं, ये पद है बिहार एसएससी इंटर लेवल, यानी कि टेन प्लस टू लेवल की वैकेंसी है। बहुत से बच्चों पता नहीं चल पा रहा कि सर ये इंटर लेवल वैकेंसी टेन प्लस टू है क्या। जैसे एसएससी एक वैकेंसी निकालता है SSC CHSL, तो उसी लेवल की वैकेंसी है, सीएचएसएल लेवल की वैकेंसी है। अगर बात करूं आपको पढ़ना क्या क्या होगा दोस्तों, आपका मैथ्स आएगा सिलेबस में, सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका मैथ्स आएगा, मैथ्स के आपके 25 क्वेश्चन आने वाले हैं। आपके रीजनिंग है सिलेबस में, मेरे साथियों रीजनिंग के आपके 50 क्वेश्चन आने वाले हैं। आपके सिलेबस में जीके जीएस है, जीके जीएस के भी 50 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। आपके सिलेबस में दोस्तों साइंस है, साइंस के भी आपके 25 क्वेश्चन आने वाले हैं। देखिए टोटल जो क्वेश्चन होंगे वो 150 हो जाएंगे। कितने हो जाएंगे? 150, 150, और एक क्वेश्चन 4 नंबर का है, तो 150 गुना 4 यानी कि 600 क्वेश्चन का, 600 नंबर का, 600 नंबर का ये आपका पेपर होने वाला है। कितने नंबर का? 600 नंबर का साथियों ये आपका बिहार एसएससी टेन प्लस टू का पेपर होने वाला है। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो फॉर्म भरना चाहते हैं, किसी पे सर्टिफिकेट है नहीं है, क्या है कैसे है, तो अब तक अगर आप इस उधेड़बुन में बैठे हो तो आपकी गलत बात है। अगर आप अब भी ये सोच रहे हो सर मेरे पास है नहीं है नहीं, पिछले 2 महीने से फॉर्म भरे जा रहे थे, आप कर क्या रहे थे? मेरा वीडियो बनाया बना क्यों रहा हूं मैं मैं वीडियो बना रहा हूं क्योंकि कमेंट इतने आ रहे सर ये नहीं है सर वो नहीं है। अगर ये नहीं है तो अब आप भूल जाओ, इतने दिन से आप बैठे हो अब आपको याद आ रहा है।
अब एक ही रास्ता है कि जाके कंप्यूटर वाले के पास जाओ, भैया जो वैकेंसी में नहीं मांग रहा है उन्हें फिल कर दो। बहुत सारे बच्चे खुद फॉर्म भर रहे हैं, मैं पहले कह रहा हूं कंप्यूटर वाला सौ रुपए ज्यादा लेगा, सौ रुपया ज्यादा लेगा और सौ रुपए की बचत में आप खुद फॉर्म भर रहे हो। सुन लो मेरी बात को, तुम्हारे लिए समझा रहा हूं मैं, फिर रोते हो कमेंट में कर करके। सौ रुपए बचाने के लिए तुम लोग क्या कर रहे हो, खुद फॉर्म भर रहे हो, और फिर किसी का फोटो उल्टा हो गया, किसी ने साइन उल्टे, क्योंकि फोन से पता नहीं चलता कि कब क्या फोटो अपलोड हो गया, कंप्यूटर वाला भरेगा अच्छे से। क्योंकि जब नोटिफिकेशन आया था तो नोटिस में पहले कहा गया था कि करेक्शन डेट नहीं आएगी, तो किसी के की डेट ऑफ बर्थ गलत हो गई है, किसी के नाम में स्पेलिंग गलत हो गई है, किसी ने फोटो ही उल्टा अपलोड कर दिया, किसी ने साइन उल्टे अपलोड कर दिए हैं, किसी ने हिंदी में साइन अपलोड कर दिया। भाई मैंने वीडियो में कहा था कि साइन इंग्लिश में अपलोड करना, हिंदी वाले साइन मिसमैच हो जाते हैं, पता नहीं कहां ध्यान रहता है आप लोगों का। और समय, समय बेटा अब समय भी नहीं है, अब अब नौ तारीख फॉर्म भरने की लास्ट डेट आज दो तारीख है। हो सकता है मैं करूं आज या कल में ये साइट हैक, हैक करना शुरू कर देगी, ये ओवरलोड हो जाएगी साइट। इतनी भी अच्छी साइट नहीं है बीएसएससी की, ये भी ध्यान रखना। तो तुम लोग सीरियस हो जाओ। फिर बात आती है सर तैयारी करनी है, सर तैयारी करनी है, कैसे होगी कैसे होगी। बच्चों मेरा मानना है कि आपका एग्जाम मार्च में हो जाएगा, मार्च में मेरा मानना है कि एग्जाम हो जाएगा। हो सकता है मैं गलत हूं, तो मैं मार्च को टारगेट करके, अगर मैं मार्च को देखूं तो अभी दिसंबर के तीस दिन मान लेते हैं, आज दो तारीख है, जनवरी इकतीस के होते तीस जनवरी के, अट्ठाईस फरवरी के, तो मैं मैं अट्ठाईस नहीं, मैं फरवरी के पंद्रह दिन ले रहा हूं, बाकी हम टाइम रिवीजन को छोड़ रहे हैं। मैं पिछहत्तर दिन कह रहा हूं, अगर आप मुझे पिछहत्तर दिन अपने दे देते हो, पिछहत्तर दिन रोज दस घंटा, अगर पिछहत्तर दिन, मैं नहीं कह रहा तीन साल पढ़ो दस घंटा, पिछहत्तर दिन तो दस घंटा पढ़ लेते हो, मैं तुमसे कह दूंगा कि तुम्हारी नौकरी पक्की है, मैं तुमसे कह दूंगा तुम्हारा सिलेक्शन पक्का है। अगर तुम पढ़ सकते हो तभी इस वीडियो को आगे देखना, वरना वीडियो को यहीं छोड़ सकते हो। मन में नेगेटिव कमेंट करने को आए तो कर सकते हो, लेकिन हमेशा एक ही प्रयास किया है, एक ही चीज सोची है कि जो बच्चे भी मुझसे पढ़ते हैं, हो सकता है कि किसी नए बच्चे पे भी ये वीडियो जाए, तो यूट्यूब है, यूट्यूब सबको वीडियो भेजता है, हो सकता है कोई नया लोग नया मेरी बात को सुन रहा हो, तो आपको नहीं पता मैं कैसे कितना मेहनत कर रहा हूं आप लोगों के लिए, तो आप मेरी यूट्यूब पे वीडियो दे सकते हो, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको मालूम चल जाएगा कि क्या कुछ किया है मैंने आप लोगों के लिए। लगातार 2017 से लगातार आपको पढ़ाता आ रहा हूं यूट्यूब पे। पिछली वाली Bihar Police पढ़ाया आपको, इस वाली Bihar Police को पढ़ाया आपको, बीएसएससी पढ़ा रहा हूं, तो चीजों पे काम कर रहा हूं और करता रहूंगा। आने वाले पिछहत्तर दिन मुझे दे दीजिए। इसमें मैंने लिखा है हार्ड चैलेंज। ये हार्ड चैलेंज क्यों लिखा आप सोचोगे? हार्ड इसलिए क्योंकि आप लोग ना दस दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन पढ़ते हो इकट्ठा, फिर आप गैप कर देते हो, आप थक जाते हो, आप बोर हो जाते हो, फिर आप पढ़ाई को रोक देते हो। इसलिए मैंने यहां लिखा हार्ड चैलेंज, क्योंकि ये बहुत कठिन है कि लगातार पढ़ना, छुट्टी नहीं करनी, मंडे टू सैटरडे नहीं, आपको रेगुलर पढ़ना होगा।
करना क्या है, मैं आपको रोज चार घंटे पढ़ाऊंगा टॉपिक वाइज। एक घंटा मैं पढ़ाऊंगा मैथ, एक घंटा विकास सर पढ़ाएंगे रीजनिंग, एक, एक घंटा जीके, एक घंटा साइंस। तो आपको रोज चार घंटा क्लास मिलेगी। तो पिछहत्तर दिन में चार घंटे पढ़ के आप अपना सिलेबस पूरा करेंगे। फिर मॉक टेस्ट लगाने के लिए टाइम हमें बचेगा नहीं, पंद्रह दिन हम रिवीजन भी करेंगे, तो इसलिए हम मॉक टेस्ट भी रोज तीन घंटा लगाएंगे। एक घंटा मैथ का मॉक टेस्ट सुबह दस बजे, एक घंटा रीजनिंग का मॉक टेस्ट सुबह ग्यारह बजे इसी चैनल पे, और एक घंटा जीके का मॉक टेस्ट साइंस का बारह बजे, सुबह नौ से बारह मॉक टेस्ट रहेगा। इस चैनल पे आप रोज लाइव करके पढ़ना। उसके बाद देखो बेटा, जीके और साइंस होती है समुद्र, ऐसे ही खत्म नहीं होगी जीके साइंस। तो जीके साइंस अगर पढ़ना है, जीके साइंस को देखना है, जीके साइंस को करना है, तो मेरे दोस्त मैं कहूंगा थोड़ा खर्चा और कर लेना, एक बुक जीके की और एक बुक साइंस की ले आना और इन्हें आप पढ़ लेना। मेरे दोस्तों जीके और साइंस की बुक से पढ़ोगे तो एक घंटा जीके पढ़ोगे, एक घंटा साइंस पढ़ोगे, तो पिछहत्तर दिन में दोनों को दो दो बार पढ़ लोगे। दो बार आप जीके पढ़ लोगे पिछहत्तर दिन में, दो बार आप साइंस पढ़ लोगे, तो आपको बहुत कुछ याद हो जाएगा, क्योंकि जीके साइंस ही आपको सिलेक्शन में पीछे कर देते हैं। लास्ट में सोने से पहले एक घंटा पहले आपको टॉपिक वाइज रिवीजन करना होगा। आपको सोने से पहले एक घंटा टॉपिक वाइज, अगर इतना कर लेते हो आप, कठिन नहीं है दस घंटे, आप टाइम टेबल बनाओ। मैं शेड्यूल मैंने आपको दे दिया है, मैं, मैंने शेड्यूल दिया था आपको किस टाइम क्या पढ़ना है, अपने हिसाब से उसे मैनेज कर लो, एक घंटा ऊपर नीचे कर लो, काम करो। मैं अभी एक टाइम टेबल दे रहा हूं आपको बना के, मैं टाइम टेबल दे रहा हूं आपको बना के, उसे फॉलो कर लेना। आने वाले 75 डेज तक ये कर लो। और ये जो क्लास होंगी आपकी मंडे टू सैटरडे चलेंगी, Monday to Saturday. Sir Sunday को छुट्टी नहीं बेटा, संडे को छुट्टी नहीं करनी है। संडे को क्या करना है समझो, जो संडे का दिन है, आप कहोगे कमल सर मैथ और रीजनिंग को और भी स्ट्रॉन्ग करना है, इसलिए संडे को क्या होगा, मैथ की और रीजनिंग की पांच घंटे मैथ्स की मैराथन होगी और पांच घंटे ही होगी रीजनिंग की मैराथन। क्या पांच घंटे मैथ की और पांच घंटे रीजनिंग की मैराथन होगी, जिसके माध्यम से हम आपको और भी चीजें सिखाएंगे और भी चीजों पे काम करेंगे। तो ये हम करने वाले हैं। अगर मैं टाइम टेबल की बात करूं तो टाइम टेबल देख लेते हैं, पहले आते हैं, आ, ये जुड़ेंगे कैसे आप। देखिए ये हमारा एप्लीकेशन है Malviya Classes ऑफिशियल, ये हमारा एप्लीकेशन है Malviya Classes ऑफिशियल, इसे आप डाउनलोड करेंगे, इसे आप कर लेंगे डाउनलोड, ठीक है। Malviya Classes ऑफिशियल को डाउनलोड करेंगे, ये एप्लीकेशन है। जब आप इसे डाउनलोड करोगे, ये रहा ऐप, इसे आप डाउनलोड करोगे बच्चों तो यहां पर आपको मिलेगा बैच, बैच का नाम है तांडव बैच, जिसकी फीस है चार सौ निन्यानवे, लेकिन आपको चार सौ निन्यानवे पे नहीं करनी है। अभी डिस्काउंट मैंने ये क्यों मिटाया आपको बताऊं, यहाँ ए, एक दिसंबर लिखा था क्योंकि ये डिस्काउंट एक दिसंबर तक था, लेकिन बच्चों ने कहा सर हम ले नहीं पाए, हम जुड़ नहीं पाए, तो एक दिसंबर को मिटा दिया है। अब भी आप इस बैच को परचेज कर सकते हो मात्र टू नाइन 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 में। इससे कम होता पॉसिबल तो मैं इससे कम भी फीस कर देता, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन इससे कम पॉसिबल नहीं है। इस दो सौ निन्यानवे रुपया में आपको क्या मिलेगा, आपको चार घंटे टॉपिक वाइज क्लास मिलेंगी, उसके पीडीएफ, नोट्स, बेहतरीन classes, Monday to Saturday, Sunday को मैराथन और तीन घंटा हम मॉक टेस्ट देंगे। ये आपको खुद करना पड़ेगा। इतना कर लीजिए, एक प्लानिंग के साथ, स्ट्रेटजी के साथ आपका काम हो जाएगा। अगर मैं बात करूं क्लास कैसे कैसे पढ़ना है, टाइम टेबल क्या होना चाहिए, देखिए बेटा, देखिए पहले आती है टॉपिक वाइज क्लास, जो चार घंटे टॉपिक वाइज क्लास है वो कैसे करनी है। एक क्लास सुबह आठ बजे करनी है, सुबह आठ बजे रीजनिंग की क्लास करनी है एप्लीकेशन पर। उसके बाद एक बजे, एक बजे एप्लीकेशन पे करनी है मैथ की क्लास। किसकी क्लास? मैथ की क्लास। उसके बाद तीन बजे, तीन बजे एप्लीकेशन पे करनी है साइंस की क्लास, साइंस की क्लास। उसके बाद चार बजे, चार बजे एप्लीकेशन पे करनी है जीके क्लास। ये तो हो गया टॉपिक वाइज। अब बात करते हैं तीन घंटा मॉक। तीन घंटा मॉक कब करना है? तो मॉक करना है सुबह नौ बजे मैथ का, सुबह नौ बजे मॉक लगाना है मैथ का। सुन लेना, ये यूट्यूब पे मॉक यूट्यूब पे फ्री है। जो बच्चे जिनके पास दो सौ निन्यानवे भी नहीं है वो यूट्यूब पे पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं कहूंगा कि कोशिश कर लो कि आप दो सौ निन्यानवे रुपए, दो सौ निन्यानवे रुपए अफोर्ड कर पाओ। इतनी कम फीस कर देगी, अगर पढ़ना चाहो तो ले सकते हो। तो ये क्लास भी आपको मिल जाएंगी। ये यूट्यूब पे सुबह नौ बजे मैथ है, सुबह दस बजे, सुबह दस बजे आपकी रीजनिंग है। क्या है? रीजनिंग है। सुबह ग्यारह बजे, सुबह ग्यारह बजे आपकी जीके और साइंस की एक साथ है, जीके और साइंस की एक साथ है। देखो आपका पूरी रात पड़ी है, देखो आप पांच बजे के बाद बिल्कुल फ्री हो, ठीक है। अब आपको दो घंटे बुक पढ़नी है, दो घंटे क्या पढ़नी है? टू our book पढ़नी है। किसी भी टाइम पढ़ लो, अपना टाइम मान लो छह से सात पढ़ोगे, सात से छह से नौ पढ़ोगे, जो भी पढ़ोगे, और एक घंटा आपको रिवीजन करना है। उसके अलावा आपको टाइम मिलता है और पढ़ लो, ऐसे आप पढ़ लो, सिलेक्शन हो जाएगा। तो बच्चों thank you so much. आपको बस एक काम करना, सर मैंने SSC GD का बैच ले लिया है, ठीक है बेटा संजीव जी, आपको फ्री पढ़ाना है, मैं आपको ऐड कर दूं। अगर आपने जीडी का बैच ले रखा, मैं ये वाला बैच भी आपको फ्री में दे दूंगा। और बताओ क्या चाहिए, ठीक है, आप मुझे मैसेज कर देना। कोई इशू है किसी भाई बहन को, इस पे कॉल कर लेना, बात हो जाएगी, ठीक है। तो बढ़िया, आप बढ़िया मेहनत करिए, काम करिए अपने ऊपर, अपने कंटेंट पर, क्वालिटी पर। ये ठान लीजिए कि इस बार नौकरी लेनी है, ये सोच लीजिए कि इस बार सिलेक्शन लेना है। अब की बार आखिरी बार सोच के पढ़ लीजिए, अब की बार अंतिम बार सोच के पढ़ लीजिए। अगर आप पढ़ लेते हैं, आप सिलेक्शन ले लेते हैं, तो मैं कहता हूं कि सिलेक्शन से बेस्ट कुछ नहीं है, सबसे बेस्ट है। नौकरी मिल गई, जीवन में आराम आ जाएगा, थोड़ा सा उन्नति आ जाएगी और खुशहाली आ जाएगी। चलो बाकी तो आपकी इच्छा है। Thank you so much, नमस्कार, अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा। Thank you. Application का लिंक कमेंट में भी है, डिस्क्रिप्शन में भी है, वहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड कर दीजिएगा, ठीक है।